हेलो स्टूडेंट्स, सो आज से हमारी एडवांस PYQ की सीरीज स्टार्ट हो रही है और हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है 2023 एडवांस पेपर 2 का है। तो क्वेश्चन क्या है देख लेते हैं। Young's modulus of elasticity Y is expressed in terms of the three derived quantities gravitational constant, Planck's constant and speed of light as Y is equal to C power alpha, H power beta and G power gamma. आपको अल्फा बीटा गामा की वैल्यू पूछी है, तो ये बेसिक क्वेश्चन है, आइडियल क्वेश्चन है। इस जैसे क्वेश्चन आपके मेंस में भी आते हैं, एडवांस में भी आ गया तो कोई बड़ी बात नहीं नहीं, ठीक है। ये आपका तो प्लस फोर है, इसमें कोई आपको है वो कोई वही बहुत भारी वाला क्वेश्चन पूछ लिया, ऐसे कोई बात है ही नहीं। चलिए, तो आपको सीधे सीधा पता है कि भाई आपको डायमेंशन पता होना चाहिए, पहली बात। डायमेंशन नहीं पता है तो इस क्वेश्चन में आप आगे नहीं बढ़ सकते। चलिए, तो डायमेंशन निकाल लेते हैं। यंग्स मॉडुलस का तो बेटा डायमेंशन वही होता है जो प्रेशर का होगा। यंग्स मॉडुलस का फॉर्मूला क्या है? स्ट्रेस डिवाइड बाई स्ट्रेन, ठीक है, बेसिक फॉर्मूला यही कहता है। तो स्ट्रेस क्या होता है? प्रेशर, और स्ट्रेन तो भाई हमारा डायमेंशन लेस है तो उसको लिखने की जरूरत ही नहीं है। सो प्रेशर हो जाएगा बेटा हमारा फोर्स डिवाइड बाई एरिया, तो फोर्स हुआ M L T minus two, याद रहना चाहिए। एरिया हुआ एल स्क्वायर, एक एल से एक एल गया, तो यंग्स मॉडुलस का डायमेंशन आया M L minus one T minus two, ठीक है। I hope ये आपको फॉन्ट साइज समझ में आ रहा होगा। एक ही बोर्ड के अंदर क्वेश्चन और आंसर दोनों लिखना है। स्पीड ऑफ लाइट, स्पीड है एल टी माइनस वन होगा। प्लैंक्स कांस्टेंट, तो प्लैंक कांस्टेंट बताया जाता है E is equal to H nu. So H is equal to हो जाएगा ई डिवाइड बाई न्यू, तो ई है अपना M L square T minus two energy, और म्यू है टी माइनस वन। तो ये टी माइनस वन ऊपर आया तो टी प्लस प्लस वन, और ये हो जाएगा माइनस वन, यानी प्लैंक कांस्टेंट आएगा आपका M L square T power minus one. ये आपका प्लैंक कांस्टेंट आ गया। और रहा बात कैपिटल जी का, तो कैपिटल जी आपका यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट है, तो F is equal to G M one M two divide by R square. मैंने एम वन एम टू को एम ही मान लिया है, तो कैपिटल जी का dimension F R square divide by M R square. तो आपका फोर्स का dimension M L T minus two R square यानी L square divide by M square. तो ये एक एम से एक एम गया, इसका डायमेंशन आएगा आपका एम का पावर माइनस वन, एल का पावर थ्री, टी का पावर माइनस टू, ठीक है। तो ये हमारी डायमेंशन आ चुकी है, तो यहाँ पर बस पुट करना है हमें। तो यंग्स मॉडुलस का M L minus one T का power minus two, C L T minus one इसका पावर अल्फा, एच का एम एल स्क्वायर टी का पावर माइनस वन बीटा और M minus one L cube, T का पावर माइनस टू, इसका पावर गामा। तो यहाँ से हटा देते हैं इसको, लिख चुके होंगे आप, इसका पावर गामा, ठीक है। अब चलिए इक्वेशन इक्वेट करते हैं, तो ये हो जाएगा एम का पावर वन, एल का पावर माइनस वन, टी का पावर माइनस टू। यहाँ पर एम का पावर बीटा और माइनस गामा, ठीक है। एल का पावर कितना हो जाएगा अल्फा, यहाँ एल का power two alpha, two beta sorry, और एल का पावर यहाँ थ्री गामा, ठीक है। और यहाँ पर टी का power minus alpha minus beta और माइनस टू गामा, इसमें कोई डाउट नहीं, बस आपको इक्वेट करना है। तो यहाँ पर एम का पावर है बीटा माइनस गामा और यहाँ का पावर है one, alpha plus two beta plus three gamma is equal to minus one, minus alpha minus beta minus two gamma is equal to minus two, ठीक है। अगर मैं इन दोनों इक्वेशंस को ऐड कर दूं, अगर मैं इन दोनों इक्वेशंस को ऐड कर दूं तो ये अल्फा से अल्फा खत्म हो गया, टू माइनस वन बीटा और ये हो जाएगा आपका plus gamma is equal to कितना, ऐड किया है तो माइनस थ्री होगा। अब ये इक्वेशन बीटा गामा में है, ये इक्वेशन भी बीटा गामा में हो गई, बस अब इन दोनों को ऐड कर दो। सो बीटा और बीटा तो हो जाएगा बेटा आपका टू बीटा, गामा गामा खत्म हो गया, थ्री वन माइनस थ्री कितना हो जाएगा आपका माइनस टू, तो बीटा की वैल्यू कितनी आ गई माइनस वन। तो पहले तो यही चेक कर लो बीटा की वैल्यू माइनस वन कहाँ कहाँ है, इन तीन में है, डी नहीं है। चलो तो बीटा की वैल्यू तो माइनस वन आ गई, तो यहाँ से गामा की वैल्यू भी आ जाएगी। अगर बीटा की वैल्यू माइनस वन है इस इक्वेशन में पुट करो तो ये हो जाएगा minus one plus gamma is equal to minus three, तो gamma is equal to minus three plus one, तो ये हुआ minus two. So beta is equal to minus one और gamma is equal to minus two, तो beta is equal to minus one और ये दोनों यहाँ पर मैच कर रहे हैं, आपका सी और डी तो जो है रीस से खत्म हो गया। चलिए अब बीटा और गामा आ चुका है तो अल्फा की वैल्यू किसी भी इक्वेशन से निकाल लो, इससे निकाल लो। So alpha plus two, beta की वैल्यू कितना निकाली अपन ने minus one plus three, gamma की वैल्यू हमारे पास आई minus two is equal to होना चाहिए हमारे पास माइनस वन, ठीक है। So alpha minus two minus six is equal to minus one, ये हो जाएगा माइनस एट, उधर गया तो eight minus one, eight minus one is seven, तो alpha seven, seven minus one minus two, seven minus one minus two, तो option number A is the correct answer, ठीक है।